Welcome everybody. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे चीनी सैनिक पिछले महीने जो भारत की उत्तराखंड राज्य में प्रवेश कर चुके थे और डेफिनेटली वो लौट भी गए, लेकिन उन्होंने इस कारण से प्रवेश करने के बाद उत्तराखंड में एक ब्रिज है उस पर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अटैक किया और उस ब्रिज को क्षतिग्रस्त करके चले गए। जी हाँ, चमोली के बाड़ाहोती, देखिए जो इलाका है चमोली के बाड़ाहोती में फिर देखे गए चीनी सैनिक। और बताई जा रही है कि जो घटना है वो लगभग तीस अगस्त की घटना बताई जा रही है और जो चीनी सैनिक थे वो घोड़ों पर सवार थे। वहाँ के लोकल पीपल्स के मुताबिक लगभग सत्तर से अस्सी लोग जो है घोड़ों पर आए थे और साथ ही कुछ पैदल सैनिक भी आए थे और वो अपने साथ उत्तराखंड की सीमा में कुछ ज़्यादा ही अंदर चले गए। वहाँ पे जो देखिए बात की तो उत्तराखंड में एक जिला है चमोली और चमोली जिला के मलारी घाटी में बाड़ाहोती एक इलाका है जहाँ पे चीनी सैनिक देखे गए। और ये जो घटना 30 अगस्त के आसपास की बताई जा रही है, यहाँ करीब तीन घंटे तक जो सैनिकों ने उत्पात मचाया और कुछ सैनिक घोड़े पर थे, बाकी के सैनिक पैदल थे। देखिए बात की जाए तो इन्होंने जो सैनिक थे, जो चाइनीज सैनिक थे, इन्होंने भेड़ पालकों के लिए होती नदी पर बनी एक अस्थायी पुल तोड़ दिया। देखिए एक होती नदी है, वहाँ पे जो जो लोग भेड़ पालते हैं, वहाँ के लोकल लोग हैं जो भेड़ पालते हैं, भेड़ पालने के लिए वो नदी से अपने भेड़ों को इधर से उधर ले जाते हैं। तो उन्होंने जो चीनी सैनिक आए थे वो घोड़े पे सवार होकर आए थे, कुछ पैदल आए थे और उन्होंने जो है जो पुल था उस पुल को काफ़ी क्षतिग्रस्त कर दिया, लगभग उसको नष्ट ही कर दिया और काफ़ी उत्पात मचाकर लगभग तीन से चार घंटे वापस चले गए। बात की जाए कि पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि line of actual control LAC के पास चीनी सैनिक टेंट लगाने की खबरों के बीच में उत्तराखंड में भी एक खबर फैल रही है कि जो चीनी सैनिक है वो एलएसी पर टेंट लगा चुके हैं। इसी वर्ष जुलाई में चीनी सेना की एक प्लाटून बाड़ाहोती के पास सीमा पर नजर आई थी। कुछ दिनों बाड़ाहोती में भेड़ पालक मौजूद हैं और उन भेड़ पालकों ने बताया बताया कि पिछले कई महीनों से कुछ कुछ समय पश्चात चीनी सैनिक भारत की काफ़ी अंदर तक सीमा में प्रवेश करे जाते हैं। उनकी संख्या लगभग सत्तर से अस्सी के बीच में होती है, लेकिन काफ़ी देर तक घूमते रहते हैं, फिर वापस चले जाते हैं। तो इस स्थिति को निपटने के लिए देखिए, जैसे कि आपको पता है कि भारत और चीन के बीच में 1962 में एक युद्ध हुआ था। इस युद्ध के बाद चीन ने जो है हमारे तिब्बत पे कब्जा कर रखा है और तिब्बत के आसपास ही वो अपना इलाका मानते हैं और उसी में जो है वो अपने टेंट लगा लेते हैं, घुसपैठ करते हैं। इसी कारण देखिए जो भारत का जो राज्य है उत्तराखंड में अपनी जो सीमा है वो चीन के साथ भी साझा करता है। वहीं पे चीनी सैनिक जो है वहाँ पे अभी जो घटना अंजाम दी गई वहीं पे है। बात की जाए तो देखिए जो चमेली मैंने आपको बताया, चमेली जिला है, बाड़ाहोती में चीनी सेना के पहले भी कई बार अतिक्रमण करती रही है। चीनी सेना की गतिविधियों पर सेना और भारत तिब्बत पुलिस सीमा, जैसे कि आपको पता है कि जो भारत और चीन की सेना के बीच हमारी जो पुलिस रहती है वो आईटीबीपी के जो हमारे सोल्जर्स हैं वो उस वहाँ पे तैनात रहते हैं। और बात की है तो भारत की तरफ से इसका एक करारा जवाब दिया गया। भारत ने आईटीबीपी पर अपने जवानों की संख्या में बढ़ोतरी कर दी, जिस कारण से अब चीनी सैनिकों की निगरानी में काफ़ी ज़्यादा सहायता मिलेगी। देखिए बात की तो चीन एक ऐसा देश है ना जो केवल भारत के साथ बल्कि अपने सभी पड़ोसियों पर कब्जा करना चाहता है और वह अपनी सेना उनके अंदर, उनके जो बॉर्डर्स हैं उनके अंदर भी भेज भेज देता है, लेकिन उसको कहीं से करारा जवाब नहीं मिल पाता क्योंकि वो ज़्यादा थोड़ा सा ताकतवर है, उसके पास जो आर्मी पावर ज़्यादा है, उसके पास एयरफोर्स भी उसकी काफ़ी ज़्यादा मजबूत है।